लकातार खबरों में बने रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूटुब चैनल MP News TV और हाँ बेल आइकन दबाना ज़रा भी न भूले मैं शेवानी एक बार फिर लाई हूँ आपके लिए बॉलेवुट जगत से चुड़ी कुछ खास खबरे सारे जहां से अच्छा नहीं होगी ओन स्क्रीन जिहां शारु खान और आमर खान की मना कर देने के बाद मेकर्स को नहीं मिल रही है स्टार कास्ट तो वो इस फिल्म को जल्द ही बंद करने वाले हैं आईए आपको बताते हैं आखिर फिल्म मेकर्स को क्यों नहीं मिल रही है स्टार कास्ट भारत के पहले अंत्रिक्षियात्री राके शर्मा की बायोपिक सारे जहां से अच्छा की कास्टिंग पिशले करीब दो साल से चड़ रही है इस फिल्म के लिए आमर खान और शारुखान से लेकर विकी कोशल और राजकुमार राव तक के नाम पर चर्चा हो चुकी है पर अब तक मेकर्स इसकी कास्टिंग फाइनल नहीं कर पाए हैं सूत्र बताते हैं कि फिल्म के शुरू ना हो पाने के पीछे का कारण सिर्फतना है कि इसके लिए जिन एक्टर्स को अप्रोच किया जा रहा है उनमें से कुछ पहले ही बायोपिक का हिस्सा बन चुके हैं वे करियर में इतनी जल्दी एक और पायपिक नहीं करना चाहते कास्टिंग पूरी ना हो पाने की स्थती में प्रोडक्शन का भी काम अब तक शुरू नहीं हो पाया है अब चर्चा है कि मेकर्स ने इस फिल्म को बंद करके दूसरे प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू कर दिया है शुशान सिंग राजपूत और श्रधा कपूर साथ नजर आने से फैंस काफी खुशें पर फैंस की खुशी दोगना हो गई जब फिल्म के डिरेक्टर ने बताया कि फिल्म 1992 और 2019 की दो टाइम लाइन में नजर आएंगी इस फिल्म में कॉलेज ग्रोइंग स्टोरी और मेडल एज स्टोरी दिखाई जाएगी आई आपको दिखाते हैं इस फिल्म से जुरे कुछ अमेजिंग पिचर्स शुशान सिंग राजपूत और श्रधा कपूर सारज शिछोरे फिल्म के सभी अहम किरदार दो अलग-अलग टाइम लाइन में नजर आएंगे फिल्म का एक पोर्शन 1992 में सेट है जबके दूसरे पोर्शन में वही किरदार आज के समय यानी 2019 में नजर आएंगे फिल्म के निर्देशक नितेश्टिवारी बताते हैं कि फिल्म का हर किरदार कॉलेज ग्रोइंग स्टूडेंट भी है और मिडल एज भी है 1992 के पोर्शन में सबको कॉलेज में बेच मेट्स और होस्टल मेट्स दिखाये गया है और 2019 के पोर्शन में इनको आपसे संबन्द और महत्वकान चाहिए क्या है और कैसे हैं फिल्म पर बेज़ जहे इस फिल्म का ट्रेलर फ्रेंशिप डे पर रिलीज होगा अविताब बच्चन के बाद अब आयुशमान खुराना ने पूरी की गुलावो शिताबो की शुटिंग देखी कुछ व्रेप अप पिचर्स आयुशमान ने मंगलवार को ये पिचर शेयर कर लिखा इट्स व्रेप अप आफ गुलावो शिताबो इस तस्वीर में डायरेक्टर सुझी सरकार और प्रड्यूसर रोनी लाहिरी ने जरा रहे हैं जबके अभिताब बच्चन ने फिल्म के रैप अप पोस्ट कुछ दिन पहले ही शेयर किये हैं कल मुंबाई में स्ट्रीट डांसर के डायरेक्टर और जाने माने कोरियोग्राफर रेमो डी सूजा ने एक पार्टी और्गनाइस की इस पार्टी में स्ट्रीट डांसर की पूरी टीम पहुचे आईए आपको दिखाते हैं इस पार्टी के कुछ पिचर्स वालिवोड अमिनेता वरनुन धवन और श्रदा कपूर की अपकमिंग फिल्म स्ट्रीट डांसर 3D के शूटिंग पूरी हो चुकी है ये पार्टी रेमो ने मुंबई के अंधेरी इलाके में मिनिस्ट्री ओफ डांस पार इंड कीचन्स में रखी जिसमें भुशन कुमार अपनी पतनी दिव्या खूसला कुमार के साथ पहुचे इस के लावा शदा कपूर नोरा फते ही प्रबुदेवा भी पहुचे रेमो डिसुजा इस पार्टी में पतनी लेजली डिसुजा के साथ नजर आए आपको बता दे की गौर तलब है कि इस फिल्म के निर्देशक खुद रेमो डिसुजा है ऐसे में उन्होंने रेश्टरों के लॉंच के साथ साथ फिल्म के पूरे होने का जश्न भी साथ ही मनाया सेफ अली खान और तबु की अपकमिंग फिल्म जवानी जाने मन का फैंस बेसबरी से इंदिजार कर रहे है इस फिल्म की शूटिंग लंडन में चल रही है इस फिल्म में सेफ और तबु के साथ पूजा बेदी की बेटी आलिया फरनीचर वाला निज़र आएंगी अब फिल्म के सेट से कुछ तस्वीरे सामने आई है आई आपको दिखाते हैं यह तस्वीरे करिब 20 साल बाद परदे पर सेफ अलिखान और तबु की जोड़ी एक बार फिर दिखाई देंगी पिछली बार ये जोड़ी फिल्म हम साथ साथे में दिखी थी जिसे काफी पसंद किया गया था वहीं आलिया फरनीचर वाला भी बॉलिवुड में डेब्यू कर रही है इसमें आलिया सेफ अलिखान की पेटी के किरदार में दिखेंगी कुछ दिनों पहले तबु का फस्ट लूग रिलीज हुआ था अब सभी सितारों की पहली जलक सामने आई है अगर आप क्रिश सिरीज के फैन हैं तो आपके लिए आई है कुछ बड़ी और खास खबर जियां रितिक रोशन ने बताया है कि वह जल्द ही क्रिश फोर बनाने जा रहे है खेर अभी इसके रिलीज डेट के बारे में नहीं पता चल पाया है तो आईए आपको बताते हैं इस फिल्म से जुड़ी कुछ और डिटेल्स पिछले साल रितिक रोशन के बसेड़े पर उनके पीता राकेस रोशन ने घुशना की थी कि वह क्रिश फोर पर काम कर रहे हैं और इस फिल्म को साल 2020 में क्रिस्मस के मौके पर रिलीज किया जाएगा हाला कि इसके बाद से इस फिल्म के बारे में कोई भी खबर सामने नहीं आई है जब क्रिश फोर के बारे में रितिक से पूछा गया तो उन्होंने कहा मैं इस बारे में केवल इतना कह सकता हूँ कि इसके स्क्रिप्प अभी फाइनल स्टेज में है जब रितिक से पूछा गया कि क्या यह फिल्म क्रिस्मस 2020 तक रिलीज हो पाएगी इसके जवाब में नहोंने कहा यह आगे के प्लान पर निर्भर करता है अगर में क्रिस्फोर से पहले कोई और फिल्म शुरू करता हूँ तो शायद इसके रिलीज डेट को आगे बढ़ाना पड़ेगा तो यह थी बॉने वो जगत की कुछ खास ख़बरे अब वक्त हो गया है जाने का पर आप कही मज़ा यह बने रही है हमारे MP News TV पर और अपडेट रही है एसे ही कई बड़ी और खास ख़बरों से